Welcome back to notice job twenty में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए फिर से न्यू वैकेंसी का डिटेल्स लेकर आया हूँ। आज जो वैकेंसी आया हुआ है वो आप लोगों को coast guard की तरफ से आया हुआ है, तटरक्षक बल की तरफ से गांधीनगर में वैकेंसी निकाली गई है। इसकी अंतिम तिथि फॉर्म भरने का 22 अगस्त दिया गया हुआ है। फॉर्म भरने का लास्ट डेट। पद के बात करें तो लश्कर एवं ड्राइवर के पदों पर वैकेंसी लिया जाएगा। योग्यता आप लोगों को दसवीं पास होनी चाहिए, पुरुष एवं महिला दोनों भर सकते हैं। फॉर्म ऑफलाइन माध्यम से, फॉर्म निःशुल्क है। फॉर्म फॉर्म भरने में कोई आप लोगों को पैसा नहीं लगेगा। देखिए ड्राइवर के, इंजन ड्राइवर का एक पद दिया गया हुआ है, अठारह से तीस वर्ष आयु है, पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार एक सौ तक वेतन है। दसवीं पास तथा इंजन ड्राइवर का प्रमाण पत्र आनी होनी चाहिए आप लोगों को फॉर्म भरने के लिए। दो पद दिया गया हुआ है सारंग लश्कर का, जो अठारह से तीस वर्ष है, इसका भी वेतन सेम दिया गया हुआ है। दसवीं पास तथा सारंग लश्कर प्रमाण पत्र होनी चाहिए। सिविलियन मोटर ट्रांसपोर्ट ड्राइवर का तीन पद दिया गया हुआ है, जिसका अठारह से सत्ताईस वर्ष आयु दिया गया है, उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ तक वेतन दिया जाएगा। दसवीं पास तथा आयु सॉरी अनुभव आप, आपको दो वर्ष का अनुभव होनी चाहिए। हल्का भारी वाहन लाइसेंस होनी चाहिए आप लोगों को, हल्का भारी दोनों का। आयु की गणना अंतिम तिथि के अनुसार किया जाएगा। आवेदन भेजने के पता देखिए 22 अगस्त से पहले आप इस पते पर भेज दीजिएगा। और गुजरात का ये पता है, साधारण डाक के माध्यम से से पहुंचनी जाए, <coughs> कोई स्पीड पोस्ट वगैरह ज़रूरी नहीं है, साधारण माध्यम से डाक के माध्यम से भी आप पहुंचा सकते हैं। फॉर्म के साथ क्या-क्या डॉक्यूमेंट देनी है चलिए मैं आप लोगों को बतला देता हूँ। फॉर्म के साथ सब योग्यता प्रमाण पत्र देनी होगी, जन्म प्रमाण पत्र हेतु दसवीं का एवं प्रमाण पत्र देनी होगी, जाति प्रमाण पत्र, एक स्वयं का लिखा हुआ पता लिखा हुआ पचास रुपये का डाक टिकट लगा हुआ लिफाफा चाहिए उसमें, अनुभव प्रमाण पत्र पद हेतु अनुभव जरूरी हो तो आप दे सकते हैं, दो पासपोर्ट आकार के फ़ोटो है, आधार कार्ड एवं अन्य कोई आईडी प्रूफ देनी होगी। आवेदन वाले लिफाफे पर एवं पोस्ट के नाम तथा अंग्रेजी के बड़े अक्षरों में लिख दीजिएगा। आवेदन के सभी कॉलम स्पष्ट एवं बड़े अक्षरों में भरिएगा, ये कह दिया गया हुआ है। आवेदन में किसी प्रकार की कटिंग या ओवर राइटिंग नहीं होनी चाहिए। ये सभी कॉलम आवेदक द्वारा स्वयं अंग्रेजी के बड़े अक्षरों में भरें। साक्षात्कार एवं परीक्षा के लिए आवेदन आवेदक को जोखिम एवं खर्च पर आना होगा। आपको कोई डीए या टीए नहीं दिया जाएगा। केवल शॉर्ट लिस्ट आवेदकों को ही कॉल लेटर जारी किया जाएगा। अगर शॉर्ट लिस्ट में आपका नाम आता है तो आपको कॉल लेटर जारी किया जाएगा। उपयुक्त पदों के लिए समान मतलब जनरल ही आवेदक करें, किसी भी वर्ग का आवेदक समान के आवेदक कर सकते हैं। मतलब बोल दिया गया हुआ है जनरल ही भर सकते हैं और कोई जैसे O B C S C S T कोई नहीं भर सकते, सिर्फ जनरल के लिए फॉर्म दिया गया हुआ है। और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।